जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का थ्री थ्री पॉइंट टू का क्वेश्चन फोर का पार्ट वन। तो इसमें हमें समीकरण युग्म दिया गया है और पूछा गया है कि सुसंगत है या नहीं। यदि सुसंगत है तो उसका ग्राफ बनाकर दिखाइए, ठीक है। तो हमारा पहला समीकरण है x plus y is equal to five, दूसरा है two x plus two y is equal to ten. तो पहले हम चेक करते हैं कि सुसंगत है या नहीं। तो देखिए ए वन बटे ए टू, ए वन है हमारा वन, एक्स के साथ कुछ नहीं है that means one, और ए टू है हमारा टू, तो ए वन बटे ए टू हो गया वन बाय टू, ठीक है। बी वन बटे बी टू, बी वन है हमारा वन, देखिए यहाँ वाई के साथ कुछ नहीं है that means one है, तो बी वन है वन और बी टू है टू, ठीक है। सी वन बटे सी टू, सी वन है फाइव और सी टू है टेन, तो पाँच बटे दस, दोनों पाँच से कट रहे हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, हमें मिला एक बटे दो। अब यहाँ देखिए सभी वैल्यूज़ हमारी बराबर हैं, तो इसे हम इस तरह लिख देंगे, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। इस सिचुएशन में हमारे समीकरण युग्म जो है वो सुसंगत हैं। तो अब हमें इसका बनाना होगा ग्राफ, ठीक है। तो ग्राफ के लिए पहला समीकरण है हमारा x plus y is equal to five, ठीक है। y को यहाँ छोड़ दीजिए और x का पक्षांतरण करके उस तरफ आएगा तो प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा। अब हम x और y की वैल्यू के लिए बनाएंगे ग्राफ। तो ग्राफ बनाने के लिए पहले इस तरह का बॉक्स बना लें। आपको जो वैल्यू अच्छी लगती है आप वो रखें, मैंने अपने हिसाब से वैल्यू रखी है क्योंकि हमारा ग्राफ हमेशा बराबर ही आएगा, ठीक है। तो ये हमारा समीकरण हो गया। हमें y की वैल्यू निकालनी है, x की वैल्यू कोई भी रखकर। तो पहले मैंने रखी है x की वैल्यू ज़ीरो, ये देखो पाँच माइनस ज़ीरो, because x की जगह मैंने लिया ज़ीरो, पाँच में से ज़ीरो गया तो पाँच। तो जब मैंने x की वैल्यू ज़ीरो रखी तो मुझे y मिला पाँच। मैंने दूसरी वैल्यू रखी है पाँच, ठीक है, ये देखो पाँच माइनस पाँच, x की जगह मैंने क्या रखा पाँच, पाँच में से पाँच गया तो ज़ीरो। जब मैंने x की वैल्यू पाँच रखी तो मुझे y मिला ज़ीरो। तो ये हो गया हमारा समीकरण एक का सॉल्यूशन। अब हम चलते हैं समीकरण दो की तरफ। तो दूसरा समीकरण क्या है हमारा, two x plus two y is equal to ten. अब y को हमें यहाँ छोड़ना है, ठीक है, दस यहाँ का यहाँ ही रहेगा और ये टू एक्स का पक्षांतरण होगा तो माइनस टू एक्स, ये दोनों यहाँ पे गुणा हो रहे हैं दो और वाई, दो इस तरफ आएगा तो भाग हो जाएगा। अब हम y को यहाँ छोड़ देंगे, x की वैल्यू रख के हम y का मान निकालेंगे, ठीक है। तो x की वैल्यू मैं रख रही हूँ पहले वन, x की जगह वन रख दिया, दस माइनस दो ब्रैकेट में एक अपॉन टू, तो दस दो एकम दो और दो का दो, दस में से दो गया तो आठ और दो का दो। दोनों नंबर किसकी टेबल में आ रहे हैं, दो की, दो एकम दो, दो चौक आठ। यानी कि जब मैंने x की वैल्यू वन रखी तो मुझे y मिला फोर, ठीक है। अब दूसरी वैल्यू हम रखेंगे तो y बराबर, मैंने x की वैल्यू रखी है तीन, ठीक है, तो जहाँ x है वहाँ रख देंगे तीन, ये मैंने तीन रख दिया, तो दस माइनस दो तिया छः और दो का दो, दस में से छः गया तो चार बटे दो, दोनों नंबर्स हमारे दो से कट रहे हैं, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो यहाँ पे आ गया दूनी दो। तो जब मैंने x की वैल्यू तीन रखी तो मुझे y मिला टू, ठीक है। अब इन्हीं वैल्यूज़ को देखते हुए हम बनाएंगे ग्राफ। तो ये रहा हमारा ग्राफ, ठीक है। तो पहले समीकरण की वैल्यू है x का ज़ीरो y का फाइव। देखो ये हमारा x होता है और ये हमारा y होता है, ठीक है। तो x की वैल्यू ज़ीरो और y की फाइव, x की वैल्यू ज़ीरो और y की फाइव, इसे हम यहाँ इस तरह ब्रैकेट में भी शो करेंगे। X की वैल्यू ज़ीरो y की फाइव। दूसरी वैल्यू है हमारी x की वैल्यू फाइव और y ज़ीरो, x का फाइव और y ज़ीरो, ठीक है। तो ये x का फाइव हो गया, ज़ीरो तो कोई बात नहीं है, वो नहीं लेते हम, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये इन दोनों पॉइंट को मिलाकर ये लाइन डाल दी जो हमारे पहले समीकरण के लिए ग्राफ था, और उस पर लिख देंगे हम समीकरण, यानी कि x plus y is equal to five, okay. दूसरे समीकरण की वैल्यू है x का वन y का फोर, ये x का वन है और ये y का फोर, तो यहाँ पे हमने बिंदु लगा दिया और यहाँ ब्रैकेट में लिख भी दिया वन और फोर। दूसरी वैल्यू है x का तीन y का टू, x का तीन और y का टू, ये रहा x का तीन y का टू, हमें ब्रैकेट में लिखना भी है और फिर इन दोनों बिंदुओं को मिलाते हुए लाइन डाल दी और इस पर हमने समीकरण लिख भी दिया two x plus two y is equal to ten, ये हमारा दूसरा समीकरण है, ठीक है। इस तरह से हमारा ग्राफ जो है तैयार हो चुका है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।